Hello friends, welcome back to my channel scholar classes. तो आज भी मैं आपके लिए एक नया वीडियो लेके आया हूँ न्यू एजुकेशन पॉलिसी रिलेटेड, क्योंकि कल बहुत सारे बच्चों का डाउट था और इस वीडियो से मुझे पूरा विश्वास है कि आपका जितना भी डाउट्स है वो क्लियर हो जाएगा। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा because आपको बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिलने वाला है।
ये न्यू एजुकेशनल पॉलिसी के द्वारा बहुत सारे चेंजेस आपको एजुकेशन सेक्टर में देखने को मिलेंगे। जो टेन प्लस टू वाला जो पुराना ट्रेडिशनल मेथड था, एग्ज़ाम का पैटर्न था, उसे चेंज करके अब five plus three plus three plus four scheme बनाया गया है और बहुत सारे चेंजेस लाया गया है। इसको मैं आपको वन बाय वन मैं आपको समझाऊंगा। हम मेनली फोकस करेंगे स्कीम के बारे में, हायर एजुकेशन के बारे में, टीचर्स ट्रेनिंग के बारे में। जैसे आज जैसे आप इधर पे देख सकते हो कि ये जो पुराना एकेडमिक स्ट्रक्चर है इसमें आपको टेन प्लस टू स्कीम देखने को मिलेगा, यानी बच्चे क्लास नर्सरी से लेकर टेन तक पढ़ते थे उसका अलग एग्ज़ाम होता था और इलेवन ट्वेल्व में उनको स्ट्रीम्स लेके साइंस, आर्ट, कॉमर्स या तो वोकेशनल स्ट्रीम लेके उनको पढ़ना होता था और उसी का उनको एग्ज़ाम देना पड़ता था। पर अब ऐसा चेंजेस सब चेंजेस आ गया इसमें, तो आपको बहुत सारे चीज़ का आपको देखने को मिलेगा। तो बेसिकली जो आपका जो ये पाँच साल तक, ओके, पाँच साल का जो कोर्स होगा या तो eight early childhood care education होगा, ये आपका मेनली फाउंडेशनल कोर्स होगा। ओके, बच्चों को एकदम इसमें खेलना खेलना कूदना, कैसे हैबिट्स वगैरह, ओके, हैबिट्स, अच्छे आदतें वगैरह उनको सिखाया जाएगा। तो तीन साल के तक के जो बच्चे होंगे उनको आंगनबाड़ी या तो प्री स्कूल बाल वाटिका में डाला जाएगा। उसके बाद जब वो छः साल के हो जाएंगे तो उनको क्लास वन और क्लास टू में डाला जाएगा। ओके, तो उसके बाद वो लोग जब रेडी हो जाएंगे, आठ साल के उम्र तक उनका हो जाएगा, तो प्रमोट होके वो क्लास थ्री में पहुंच जाएंगे। Okay, three, class three, class four, class five, ये होगा आपका दूसरा स्टेज जिसका नाम है प्रिपेरेटरी स्टेज। ओके, जो आपका नेक्स्ट स्कीम है, जो आपका थर्ड स्कीम है। ओके, तो इसमें भी आपको बहुत सारे चेंजेस देखने को मिलेगा। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, क्लास फाइव तक के बच्चों को मदर टंग में ही पढ़ाने का बात हुआ है। ओके, वोकल वर्नाकुलर लैंग्वेज से पढ़ाने का बात हुआ है, रीजनल लैंग्वेज से पढ़ाने का बात हुआ है। सबसे इंपॉर्टेंट बात, क्लास वन से लेकर या तो आप बोल सकते हो प्री प्राइमरी से लेकर हायर एजुकेशन तक इस बार बहुत सारे अपने क्लासिकल लैंग्वेजेस को फोकस करने का बात हुआ है। इंग्लिश लैंग्वेज को उतना फोकस देने का बात नहीं हुआ है। ओके, तो Hindi as a subject will emerge as a national okay language at that time. Okay, तो उसके बाद थ्री से फाइव तक होने के बाद प्रिपरेटरी स्टेज में पहुंचने के बाद नेक्स्ट थ्री स्कीम है, उसमें बच्चे मिडिल स्कूल में पहुंच जाएंगे। मिडिल स्कूल में आपके तीन क्लास है, क्लास सिक्स से लेकर एट तक, क्लास सिक्स, क्लास सेवन और एट। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, क्लास सिक्स के बच्चे जब बच्चे क्लास सिक्स में पहुंच जाएंगे तो उनको कोडिंग भी सिखाया जाएगा, जो आपको कभी कॉलेज में पढ़ना होता था। ओके, कोडिंग, ओके, ये आईटी से रिलेटेड जितने भी सेक्टर्स है वो आपको क्लास सिक्स से ऑनवर्ड से आपको सिखाया जाएगा। ओके, इसमें भी आप सब्जेक्ट्स वगैरह, कुछ सब्जेक्ट्स वगैरह आप चूज़ कर सकते हो। ये आपका मिडिल स्कूल हो गया या तो मिडिल स्टेज हो गया। और फाइनली जिसमें आपको बहुत सारा डाउट है वो आपका सेकेंडरी स्टेज। और सेकेंडरी स्टेज में इस बार आपको देखने को मिलेगा फोर क्लासेस, वो होगा आपका क्लास नाइन से लेकर क्लास ट्वेल्व। तो एज ग्रुप का अगर आप बात करो तो 14 से लेकर 18 साल के बच्चे ये आपके सेकेंडरी स्टेज में आपको देखने को मिलेगा। और सबसे इम्पोर्टेंट बात, तीन साल से लेकर 18 साल के बच्चों को क्या मिलेगा? फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन मिलेगा। ओके, जितने भी गवर्नमेंट बेस्ड स्कूल है उधर में आपको फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन देखने को मिलेगा, ताकि क्योंकि अगर तीन साल से लेकर अगर हम अठारह साल के बच्चों को अगर हम लोग सपोर्ट करेंगे तो वो ड्रॉप आउट नहीं होंगे। ओके, कुछ कारणवश वो स्कूल छोड़ देते हैं तो उन्हें सपोर्ट बैकअप नहीं मिलता है। तो इसलिए गवर्नमेंट ने ये बात किया है कि थ्री इयर्स से लेकर एटीन साल के जो बच्चे उनको फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन मिलेगा। जैसे पहले भी होता था छः साल से लेकर चौदह साल के बच्चों को फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन मिलता था, जैसे राइट टू एजुकेशन के अंडर में। अब ये चेंज करके कितना हुआ है, थ्री ईयर्स से लेकर एटीन ईयर्स। ओके, और बहुत सारे बच्चों का डाउट है कि नाइन का सिलेबस जो चेंज किया वो फिर से इंक्लूड होगा कि नहीं, क्लास टेन में बोर्ड एग्जाम्स होगा कि नहीं। तो बच्चों क्लास टेन में बोर्ड एग्जाम्स तो होगा, पर ये पूरी तरीके से आपका रोट लर्निंग पे नहीं होगा। रोट लर्निंग मतलब जब जो हम रट्टा लगाते हैं इसके आधार पर नहीं होगा। ओके, तो इसके आधार पे आपका रोट लर्निंग नहीं, रोट लर्निंग के आधार पे आपका एग्जाम्स नहीं होगा, सब कॉन्सेप्चुअल एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चंस होगा। ओके, तो आपको उसके बाद जब आप क्लास इलेवन में पहुंच जाओगे तो आप, आपको क्या, पहले क्या होता था, आपको बहुत सारे स्ट्रीम्स लेना होता था, आप कंफ्यूजन में होते थे कौन सा स्ट्रीम अच्छा होगा, स्कोप कौन सा सब्जेक्ट का स्कोप अच्छा है। ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे साइंस लेते हैं, राइट, पर कुछ बच्चे फिजिक्स में भी अच्छे होते, कुछ बच्चे हिस्ट्री में भी अच्छे होते, पर वो कभी भी ये कंबाइंड दो सब्जेक्ट एक पर्टिकुलर स्ट्रीम में नहीं ले सकते थे। पर अब आज से ऐसा नहीं हो, अब से ऐसा नहीं होगा। अगर आप मैथमेटिक्स में अच्छे हो और अगर आपको पॉलिटिकल साइंस का आपको अच्छा नॉलेज है तो आप ये सब्जेक्ट भी आप क्लास इलेवन में ले सकते हो। आपका मनपसंद आप सब्जेक्ट ले सकते हो, आप वोकेशनल कोर्स ले सकते हो। वोकेशनल कोर्स का मतलब है कि आप dancing, music, art and craft, okay, art and craft, ये सब, ये फूड मैनेजमेंट, मैनेजमेंट सेक्टर, ये सब आप भी अपने करिकुलम में ये इंक्लूड है। तो curricular plus extra curricular subject subjects भी इधर पे इंक्लूड किया गया है ताकि बच्चों को अपने मनपसंद सब्जेक्ट लेके वो एग्जाम्स पास कर सके। ओके, तो बच्चों क्लास टेन और ट्वेल्व में, ओके, क्लास टेन और ट्वेल्व, ये तो आपके ऐसे नाइन टेन इलेवन ट्वेल्व में साल में दो बार एग्ज़ाम होने का बात तो हुआ है और उसे सेमेस्टर वाइज भी करने का बात तो हुआ है। देखते हैं आगे वो क्या इम्प्लीमेंट करते हैं। पर अभी बताया सुनने में आ रहा है कि क्लास टेन और क्लास ट्वेल्व में बोर्ड एग्जाम्स होगा, पर ये आपका बुकिश नॉलेज पे नहीं होगा, ये आपके कॉन्सेप्चुअल लर्निंग पे होगा, जो बहुत ही आपको आसानी से आप इसे दे सकते हैं एग्जाम्स। ओके, ऑब्जेक्टिव आंसर्स में कुछ क्वेश्चंस का आप कुछ आंसर्स लिख सकते हो जो आपके दिमाग में उसका आंसर्स लिख सकते हो, और आपके नॉलेज के हिसाब से, आपके एप्लीकेशन बेस्ड आपके एनालिसिस के हिसाब से आप कितना उसे अच्छे से क्रिटिकली उसे एनालाइज करके लिखते हो, उसी के हिसाब से आपका मार्क्स मिलेगा। तो ये बहुत अच्छी बात है। ओके, क्योंकि बहुत सारे बच्चे के मन में होता है बहुत सारी बात जो वो लिख नहीं पाते। अब क्या होगा आगे से कि उन, उनको कोई भी बैरियर नहीं होगा, वो आप मतलब आपका जो कॉन्सेप्ट है आप उसमें लिख सकते हो, आप अपना खुद का व्यू पॉइंट भी लिख सकते हो। तो ये बहुत अच्छा बात है। ओके, तो होप आपको, I hope आपको समझ में आ गया होगा नाइन टेन इलेवन ट्वेल्व का। स्टूडेंट्स अब हम बात करेंगे एस ई जेड के बारे में। ये आपका स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स नहीं है, यह है आपका स्पेशल एजुकेशन जोन्स। तो जिस एरिया पे, ओके, जिस बैकवर्ड एरिया में आपको स्कूल्स आपको ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में दिखाई नहीं दिखाई देगा, दिखाई पड़ेगा, तो उधर पे आपको बहुत सारे स्कूल्स का उद्घाटन होते हुए आपको नज़र पे आएंगे। तो मेन फोकस है एन ई पी का, यानी NATIONAL EDUCATION POLICY का, एजुकेशन सेक्टर को बूस्ट करना ताकि दूसरे देश के साथ हम लोग कम्पीट कर सके। ओके, तो इसीलिए ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो, जो ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो ये माना जा, जा रहा है कि 2035 तक 50% से भी ज़्यादा स्टूडेंट्स अगर स्कूल में आ, आएंगे, स्कूल में एडमिशन वगैरह लेंगे तो हमारा जो अचीवमेंट है ये पूरा हो जाएगा। ओके, तो देखते हैं आगे क्या होगा। तो उसके बाद नेक्स्ट, नेक्स्ट पॉइंट है आपका कि जो स्कूल्स, ओके, इंडियन जितने भी स्कूल्स हैं हमारे देश में, उन सब में जितने भी क्लासिकल कल्चर्स है, जितने भी हमारा पुराने सभ्यता है, कल्चर ट्रेडिशन है, उन सबको भी इंक्लूड किया जाएगा। आप सबको पता होगा कि एन सी एफ द्वारा नेक्स्ट ईयर सी बी एस ई में तो सिलेबस सब चेंज होने ही वाला था, क्योंकि ये पंद्रह साल से पुराना सिलेबस था। तो अब पूरे इंडिया में ही अब चेंज होने वाला है। इसमें हमें सिखाया जाएगा अपने कल्चर के बारे में ज्ञान मिलेगा, ओके, इथोस के बारे में, अपने ट्रेडिशंस के बारे में ज्ञान मिलेगा। ओके, तो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट बात है कि क्लास थ्री फाइव एट में आपको एग्जाम्स देखने को मिलेगा, टेन और ट्वेल्व में भी एग्जाम्स देखने को मिलेगा। बाकी क्लासेस में आपका इंटरनल असेसमेंट आपको देखने को मिल सकता है, यानी वो पूरी तरीके से आपका स्कूल बेस्ड एग्जाम्स रहेगा। ओके, तो करिकुलम में रिडक्शन करने का मेन ये था टॉपिक, ये इसलिए किया गया था कि बच्चों को मेन मेन कॉन्सेप्ट सिखाया जा सके, because ऐसे बहुत सारे टॉपिक्स थे जो यूजलेस था। ओके, और जो बोर्ड एग्जाम्स हो गए क्लास टेन और ट्वेल्व के लेंगे, ट्वेल्व के लिए ये बोर्ड एग्जाम्स एकदम आपका क्वेश्चन का जो स्टैंडर्ड होगा ये एकदम इजी होगा आपके लिए, आपके कॉन्सेप्चुअल नॉलेज के आधार पर इसे बनाया जाएगा और आप एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चंस भी आप देख सकते हो। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि क्लास सिक्स से ऊपर के बच्चों को कोडिंग वगैरह सिखाया जाएगा, IT से फेमिलियर किया जाएगा। ओके, तो सबसे इंपॉर्टेंट बात वोकेशनल एजुकेशन का भी बात हो। वोकेशनल एजुकेशन का मतलब है ऐसे प्लेटफॉर्म जिसके द्वारा आप फ्यूचर में अगर आप इसका यूज़ करो तो आप का लाइवलीहुड आप अच्छे से जी सकते हो। जैसे कंस्ट्रक्टिव वर्क जो महात्मा गांधी ने भी फोकस किया था, ओके, प्रैक्टिकल वर्क में महात्मा गांधी ने फोकस किया था। तो ऐसा बोला जा रहा है कि टेन डेज बैगलेस आपको इंटर्नशिप भी आपको देखने को मिलेगा। You don't have to go with school, go to school with your bags and all. तो लोकल जो क्राफ्टमैन होंगे, जो लोकल कारपेंटर्स होंगे उसके, उससे आप लोगों को कुछ सीख सकते हो। ओके, तो इसका मेन एम ये है ताकि एक बच्चे जो होंगे उनको प्रैक्टिकल नॉलेज, प्रैक्टिकल वर्क का भी उनको नॉलेज मिले, ताकि फ्यूचर में उनको इस प्रैक्टिकल वर्क के कारण से उनको बहुत सारा मदद मिल सके। तो टीचर्स का भी जो रिक्रूटमेंट होगा, ये आपका जो टीचर्स के पास सीटेट, जो टीचर्स सीटेट क्वालिफाइड है या तो टेट क्वालिफाइड है, वो अब टीचिंग लाइन में आ सकते हैं। एन टी ए यानी नेशनल टेस्टिंग एजेंसी टेस्ट करेगा, ओके, और टीचिंग डेमोन्स्ट्रेशन आपको पता ही है कि ये करने के बाद आपको ये टीचिंग जॉब मिलेगा, प्रमोशंस वगैरह मेरिट पे होगा, ओके। तो ये सब बातें नए ये nep में आपको देखने को मिलेगा। तो यूजी कोर्सेज जितने भी है यानी अंडर ग्रेजुएशन कोर्सेज जितने भी है वो आपका तीन साल या तो चार साल या तो एक साल या दो साल का भी होगा। पहले क्या होता था ये न्यू एजुकेशन पॉलिसी से पहले कि कुछ बच्चे फर्स्ट ईयर कर लेते थे, सेकेंड ईयर वो कोई फाइनेंशियल क्राइसिस के कारण से वो नहीं कर पाते थे, इसलिए उनको कॉलेज से ड्रॉप आउट होना पड़ता था, उनको किसी भी तरीके का सर्टिफिकेट वगैरह नहीं मिलता था। हमारे टाइम में तो ऐसा नहीं था, अभी आप लोग के टाइम में बहुत अच्छा होने वाला है। ओके, कुछ मान लीजिए आप फर्स्ट ईयर आप कंप्लीट कर लिए, ओके, फर्स्ट ईयर कंप्लीट कर लिए, सेकेंड ईयर आपकी कोई भी प्रॉब्लम, फाइनेंशियल प्रॉब्लम या तो आप बीमारी के कारण से आप कंप्लीट नहीं कर पाए, तो आपको फर्स्ट ईयर का आपको सर्टिफिकेट तो मिलेगा ही मिलेगा, प्लस अगर आप फ्यूचर में कभी भी, अगर आप फ्यूचर में कभी भी आपका सेकेंड ईयर अगर आप कंप्लीट करना चाहते हो तो फिर से आप कॉलेज में ज्वाइन कर सकते हो और उसके बाद आपको डिप्लोमा का सर्टिफिकेट मिलेगा, एडवांस डिप्लोमा का सर्टिफिकेट मिलेगा। उसके बाद सेम अगर आप क्लास दो साल के बाद आपको फिर कोई प्रॉब्लम हो गया, आप थर्ड ईयर कंप्लीट नहीं कर पाए, तो आप फिर फ्यूचर में आके आप थर्ड ईयर कंप्लीट कर सकते हो। ओके, आपको बैचलर्स डिग्री मिलेगा। तो ऐसा बहुत ही अच्छा एक एजुकेशन पॉलिसी बनाया है हमारे देश का मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन ने। इसमें मैं आपको एक बात बताना भूल गया कि अगर आप थर्ड ईयर के बाद फिर पढ़ना चाहते हो तो आप चार साल का कोर्स भी कर सकते हो, जिसमें आपको बैचलर डिग्री विथ रिसर्च के बारे में पढ़ना पड़ेगा। फोर्थ ईयर स्पेशली आपका रिसर्च से कनेक्टेड होगा। उसके बाद अगर आप हायर एजुकेशन लेना चाहते हो तो, तो आपको एम फिल करने का ज़रूरत नहीं है, बिकॉज एम फिल को निकाल दिया गया है करिकुलम से, आप डायरेक्टली पी एच डी के लिए अप्लाई कर सकते हो। और कॉलेज में आप कोई भी मेजर सब्जेक्ट लेके पढ़ सकते हो और उसका इलेक्टिव सब्जेक्ट जो होगा उसका आ, मतलब जैसे आप फिजिक्स ले रहे हो तो उसके जो इलेक्टिव सब्जेक्ट होगा आपका मैथ या तो आपको बायो लेने का कोई ज़रूरत नहीं है। ओके, तो आप फिजिक्स आपका एक मेजर सब्जेक्ट तो आप पॉलिटिकल साइंस भी लिख सकते हो, आप फैशन डिज़ाइनिंग भी ले, ले सकते हो। ओके, तो कोई सब्जेक्ट में आपको कुछ कोई भी सब्जेक्ट आप चूज़ कर सकते हो अपने मन से। ओके, कोई भी सब्जेक्ट आप चूज़ कर सकते हो अपने मन से। तो ऐसा अपॉर्चुनिटीज़ इंडियन गवर्नमेंट ने लाया है ये दस साल के लिए, यानी 2020 से लेकर 2030 तक। अब हमारा देश रियली में तरक्की करेगा, कोई भी अनएडुकेटेड नहीं रहेगा और सबको अपना जिम्मेवारी सबको पता लगेगा। तो फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ थम्स अप करके लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और हो सके तो सब्सक्राइब भी कर दीजिए। Thank you.